जय हिंद दोस्तों, आज हम गुजरात के सौराष्ट्र somnath मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि बारह jyotirling में से प्रथम jyotirling है। तो अगर आप जाने का प्लान बना रहे हैं तो ये वीडियो भी आपके लिए काफ़ी यूजफुल है, क्योंकि आज के वीडियो में जानेंगे कि हमको Somnath कैसे पहुंचना है, हम रुके कहाँ, Somnath में भोजन करने की क्या व्यवस्था है, हमें कब जाना चाहिए और कितने दिन का स्टे बनाना चाहिए, Somnath में हम कहाँ कहाँ घूमे और अंत में यह भी जानेंगे कि Somnath यात्रा और अंत का कुल खर्चा कितना आएगा। तो सारी बातों को समझते हैं एक एक करके, सारी बातों को विस्तारपूर्वक समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि हम Somnath कैसे पहुँचे। दोस्तों Somnath पहुँचने के लिए आपके पास तीन ऑप्शन हैं। दोस्तों पहले ऑप्शन की बात करूं तो सबसे पहले आप बाय ट्रेन से जा सकते हैं। दोस्तों अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो सबसे पहले नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है वो है Somnath का, जो मंदिर से आधे किलोमीटर की दूरी पर है। लेकिन हो सकता है दोस्तों आप जिस भी शहर से आ रहे हैं डायरेक्ट ट्रेन ना मिले, तो वेरावल रेलवे स्टेशन पहुँचे। दोस्तों वेरावल से Somnath मंदिर की जो दूरी है वो है सात किलोमीटर। तो आप जिस भी शहर में आ रहे हैं आप वेरावल तक की टिकट ले लीजिए, तो आप वेरावल से Somnath बाय रोड आ सकते हैं, जिसकी दूरी सात किलोमीटर है। दोस्तों वेरावल से आपके पास दो ऑप्शन है Somnath मंदिर जाने के लिए। पहला बाय ऑटो, जिसका किराया पचास रुपये है। दोस्तों दूसरा ऑप्शन बस का है। दोस्तों Somnath मंदिर ट्रस्ट की तरफ से बस चलती है और हर आधे घंटे में आपको वहां से बस मिल जाएगी और यह बस आपको वेरावल स्टेशन के बाहर मिल जाएगी, जो आपको Somnath मंदिर छोड़ देगी। दोस्तों अब बात करते हैं Somnath में हम रुके कहाँ। Somnath में रुकने के लिए हमारे पास तीन ऑप्शन है, हम एक एक करके आपको बताते हैं। पहला ऑप्शन दोस्तों धर्मशाला है। दोस्तों धर्मशाला आपको मंदिर के आसपास बहुत मिल जाएंगे। दोस्तों वहाँ पर आपको धर्मशाला काफ़ी सस्ती मिल जाएंगी, जिसका किराया सौ रुपये से लेकर तीन सौ रुपये तक होता है। और दोस्तों दूसरा ऑप्शन है आपका Somnath मंदिर ट्रस्ट का गेस्ट हाउस। दोस्तों आप गेस्ट हाउस से वहाँ जाकर रुक सकते हैं। दोस्तों गेस्ट हाउस को आप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं, यहाँ तो आप ऑफलाइन भी जाकर वहाँ खुद ले सकते हैं, जिसका वेबसाइट का नाम है W W dot Somnath dot O R G dot. दोस्तों वहाँ के गेस्ट हाउस का चार्ज बताऊँ तो वहाँ पर आपको नॉन एसी का चार्ज है वो सात सौ रुपये है और जो एसी का है वो ग्यारह सौ रुपये है, जो कि चौबीस घंटों के लिए दिया जाता है। और दोस्तों जो तीसरा ऑप्शन है वहाँ पे रुकने का वो है प्राइवेट होटल। दोस्तों मंदिर परिसर के आसपास आपको प्राइवेट होटल भी देखने को मिलेंगे, जिसका आपको वहाँ पर किराया सात सौ से लेके पंद्रह सौ रुपये तक का होता है। तो दोस्तों आप इन तीनों में से कहीं भी रुक कर आप आराम कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि हमें दर्शन कैसे करना है।
दोस्तों, दर्शन करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है। दोस्तों, वहाँ पर मोबाइल, कैमरा, बेल्ट यह सब आपको वहाँ ले जाना वर्जित है। दोस्तों, अगर आप पर्सनल गाड़ी से आ रहे हैं और आपके पास कार की चाबी तक भी नहीं होनी चाहिए। अगर आप पर्सनल गाड़ी से आ रहे हैं तो आपके पास कार की चाबी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो अंदर ले जाने नहीं देंगे। अगर आपके पास ये सब सामान मिलेगा तो आपको अंदर ले जाने नहीं देंगे। दोस्तों, वहाँ पे लॉकर भी होता है, आप लॉकर में भी अपना सब सामान रख सकते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। वहाँ पर आपको टोकन दिया जाएगा, वो टोकन आपको संभाल कर रखना है। दर्शन करने के बाद यह टोकन दिखाकर अपना सामान वापस ले सकते हैं। यानी दोस्तों, अगर आप जा रहे हैं वहाँ पे दर्शन करने के लिए तो ना तो आपके पास बेल्ट होना चाहिए, ना पर्स, क्योंकि दोस्तों लेदर से रिलेटेड कोई भी सामान आपके पास नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये सब ले जाना वर्जित है, मोबाइल भी। तो दोस्तों, दूसरी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है आरती का। अगर आप आरती में सम्मिलित होते हैं, भोलेनाथ की जो अति उत्तम है, अगर आप आरती में सम्मिलित होते हैं तो आपके लिए अति उत्तम है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर जो आरती होती है वो काफ़ी शानदार होती है। अगर आप आरती में सम्मिलित होते हैं तो आपके लिए सौभाग्य की बात होती है। आप दोस्तों आरती की बात करूँ तो आरती की जो टाइम है वो है सात बजे सुबह की है, और जो दूसरा टाइम है वह है दोपहर बारह बजे होता है, और जो तीसरा टाइम होता है वो रात के सात बजे होता है। इन तीनों में से जो भी टाइम आपको सूटेबल लगता है वहाँ पर आप सम्मिलित हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम मंदिर परिसर के अंदर चलते हैं, लाइन में लगते हैं भोलेनाथ की jyotirling के दर्शन करने के लिए। दोस्तों आप लाइन में लगिए और ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए हम गर्भगृह के पास पहुंचते हैं। वहां पर आपको सोने से लिपटी हुई गर्भगृह के दर्शन करने को मिलेगा और हम भोलेनाथ के दर्शन करते हैं, अपनी मनोकामना मांगते हैं और हम ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं और मंदिर परिसर के बाहर आ जाते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि वहाँ पर हमको खाने पीने की क्या व्यवस्था है। दोस्तों वहाँ पर खाने पीने के लिए भी आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है आपको वहाँ पर Somnath ट्रस्ट के तरफ से भोजनालय मिल जाएगा। वहाँ के भोजनालय पर जाकर आप भरपेट खाना भी खा सकते हैं, जिसका थाली कॉस्ट होता है सत्तर रुपये। दोस्तों वहाँ आप सत्तर की थाली ले लीजिए और भरपेट खाना खा सकते हैं। Somnath ट्रस्ट की तरफ से योजनाएं चलाया जाता है। दोस्तों जो ट्रस्ट के तरफ से भोजनालय का समय होता है वो सुबह ग्यारह बजे से दोपहर तीन बजे तक का है, और जो दूसरा टाइम होता है वो शाम को सात बजे से लेकर रात के साढ़े नौ बजे तक होता है। दोस्तों ये दोनों टाइमों में आपको लंच और डिनर दोनों ही मिल जाता है।
अब दूसरी बात करूं तो दोस्तों वहां पर आपको Somnath से आपको रेस्टोरेंट मिल जाएंगे, यानी कि दोस्तों मंदिर के आसपास आपको रेस्टोरेंट मिल जाएंगे Somnath नाम से। वहाँ पे आप वहाँ पर Somnath के आसपास आपको बहुत सारे रेस्टोरेंट मिल जाएंगे, भोजनालय मिल जाएंगे, जिसका दोस्तों कॉस्ट होता है 80 से लेके 100 रुपये तक। दोस्तों वहाँ पर जाकर भोजन कर सकते हैं। दोस्तों वहाँ पर आपको लीलावती धर्मशाला देखने को मिलेगा, वहाँ पर भी जाकर आप भोजन कर सकते हैं, जो मंदिर ट्रस्ट का ही होता है। तो वहाँ जाकर आप भी भोजन कर सकते हैं। दोस्तों वहाँ पर जो कॉस्ट पड़ेगी आपको वो एक सौ बीस रुपये थाली पड़ेगी। अगर दोस्तों आप लीलावती धर्मशाला में जाना चाहते हैं तो आप वहाँ जाकर भोजन कर सकते हैं। दोस्तों अगली बात करें तो हम Somnath मंदिर में कहाँ कहाँ घूमना है। दोस्तों सबसे पहले आपको मंदिर के पीछे पुराना Somnath मंदिर बना हुआ है, बना हुआ मिलेगा, जो पुराना jyotirling मंदिर है। दोस्तों यह अहिल्याबाई के द्वारा स्थापित किया हुआ jyotirling मंदिर है। दोस्तों दूसरी बात करें तो वहाँ पर आपको त्रिवेणी संगम देखने को मिलेगा। दोस्तों त्रिवेणी संगम का मतलब है तीन नदियों का संगम, जो दोस्तों हिरण्य या कपिल और सरस्वती तीन नदियों का संगम है, है और मिलाप होता है। दोस्तों वहाँ पर भी जाकर आप स्नान कर सकते हैं। दोस्तों त्रिवेणी संगम से ही लगा हुआ है सूर्य मंदिर। दोस्तों वहाँ पर भी जाके वहाँ का भी नज़ारा आपको देखने को मिलेगा, जो काफ़ी अच्छा मंदिर है। दोस्तों स्थान की बात करें तो जो दोस्तों दूसरे स्थान की बात करें तो गोलक धाम तीर्थ। दोस्तों गोलक धाम तीर्थ भी आप वहाँ जाइए, वहाँ पे भी बहुत अच्छा नज़ारा देखने को मिलता है। दोस्तों गोलक धाम सॉरी दोस्तों गोलक धाम तीर्थ जो कि कृष्ण जी की पादुका है। दोस्तों वहाँ पर आपको बहुत सारे मंदिर देखने को मिलेंगे। दोस्तों ये एक प्रकार का तीर्थ होता है जो आप वहाँ पर जाकर सारे मंदिरों को देख सकते हैं। दोस्तों दूसरा है शारदा मठ, वहाँ पर भी आपको बहुत सारे मंदिर देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों शारदा मठ में आपको बारह jyotirling के भी दर्शन हो जाएंगे। दोस्तों उसके बाद आप भालका तीर्थ से लगा हुआ एक बाण गंगा जो समुद्र में ही लगा है, शिव जी की प्राकृतिक jyotirling है, वहाँ पर भी ज़्यादा दर्शन कर सकते हैं। वहाँ आपको बहुत अच्छा नज़ारा देखने को मिलेगा और बहुत अच्छा दृश्य भी आपको लगेगा। वहाँ पे जो समुद्र के बीचों बीच शिव जी की jyotirling है, वहाँ का नज़ारा भी देखने को होता है। दोस्तों ये सारे पॉइंट थे जो आपको Somnath मंदिर के आसपास मिल जाएगा देखने को। दोस्तों ये सब जगह आपको घूमने के लिए आपके पास ऑप्शन है, या तो आप ऑटो कर लीजिए। दोस्तों ऑटो वाला आपसे 400 से 500 रुपये लेगा और आपको यह सब जगह के दर्शन करा देगा। दोस्तों दूसरा ऑप्शन है बस का, जो आपसे तीस रुपये लेगा और आपको सब जगह घुमा के मंदिर परिसर के बाहर छोड़ देगा। तो अगर आप उस तो, तो अगर आप बस से जाना चाहते हैं तो बस से भी जा सकते हैं, नहीं तो आप ऑटो भी कर सकते हैं।
दोस्तों अब बात करते हैं सोमनाथ मंदिर जाने के लिए आपको कितने दिनों का स्टे बनाना है और उसका कितना खर्चा आएगा। दोस्तों सोमनाथ मंदिर घूमने के लिए आपको कम से कम एक दिन या दो दिन बहुत अच्छा है। दो दिन में आप बहुत अच्छी जगह घूम सकते हैं और आराम करके भी घूम सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आने का बेस्ट समय है वो है ठंड में, यानी नवंबर से फरवरी, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर आपको कम भीड़ भाड़ देखने को मिलेगा। अगर दोस्त दोस्तों ऑफ सीजन में अगर आप आते हैं, यानी कि ऑफ सीजन में आते हैं, जैसे सावन में, शिवरात्रि में यहाँ आते हैं, तो आपको दोस्तों मंदिर में काफ़ी भीड़ देखने को मिलेगा और वो आपको दर्शन भी करने में असुविधा मिलेगी, दर्शन भी सही से नहीं कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर सही समय है नवंबर से फरवरी तक का। दोस्तों लास्ट बात करते हैं हम सोमनाथ जाने में आपका कितना खर्चा लगेगा। अगर आप एक दिन का स्टे बनाते हैं और आप ट्रस्ट के धर्मशाला में रुकते हैं और वहाँ का धर्मशाला का खाना खाते हैं, एक व्यक्ति का खर्चा एक हज़ार रुपये है। दोस्तों इस खर्चे में ना तो मैंने बस की बात की है, ना ऑटो की, ना ट्रेन की। दोस्तों यहाँ एक संपूर्ण यात्रा का सोमनाथ का वर्णन था। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।